प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने india gathbandhan को घमंडिया गठबंधन कहा था। india gathbandhan के सारे नेता घमंडिया हैं या नहीं ये तो नहीं पता, लेकिन जितने बहुजन नेता हैं वो बिल्कुल घमंडिया है और इसका नतीजा होगा कि लिख के रख लीजिए, यूपी और बिहार बीजेपी जीतने जा रही है। आपको लग सकता है कि मेरा सुर क्यों बदल गया, आपको लग सकता है कि मैं बीजेपी से डर गया, आपको लग सकता है, लेकिन मैं एक पत्रकार हूं और मेरा काम है आप तक सही खबर पहुंचाना, सही विश्लेषण करना, सही आंकड़े पहुंचाना। मैं आपको यूपी बिहार का मैथमेटिक्स बताऊंगा। 80 सीटें हैं यूपी और बिहार में, 80 यूपी में है और 40 बिहार में है, टोटल 120 सीटों के आंकड़े हैं। मैं आपको ले चलता हूं पहले बिहार। अब जबकि बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने साफ-साफ कह दिया है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी, उन्होंने ये भी कहा है कि अखिलेश यादव नहीं चाहते हैं कि मैं india gathbandhan में आऊं। उनका, अ, बार-बार उन्होंने अपना रंग बदला और अगर मैं india gathbandhan में आऊं तो वो बाहर हो जाएंगे। इस तरह की आर-, इस तरह के गंभीर आरोप अखिलेश यादव पर विधानसभा चुनाव के समय भी लगे थे कि किस तरह से उन्होंने ओपी राजभर हो या चंद्रशेखर रावण हो या जयंत चौधरी हो, इन सबको उन्होंने उलझा कर रखा और अंत में उन्होंने सीट देने में बहुत ही आनाकानी की। नतीजा ये हुआ कि नतीजा आपके सामने है। ओपी राजभर निकल गए, जयंत चौधरी लगातार नाराज थे, बाद में उनको राज्यसभा भेजा गया, चंद्रशेखर तो कैमरा पर भी रोए थे। उसके बाद लोगों ने बीएसपी को वोट करना समझा था। अब बीएसपी सुप्रीमो mayawati कह रही है कि आका-, कि समाजवादी पार्टी लगातार गुमराह कर रही है और मेरे लिए मान सम्मान प्रतिष्ठा से बढ़कर कुछ नहीं है और इसलिए मैं अकेले चुनाव लड़ूंगी। नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि बिहार यूपी में अब बीजेपी को क्लीन, उसको बोलते हैं क्रिकेट की भाषा में क्लीन स्वीप, क्लीन स्वीप मिलने जा रहा है। कैसे? मैं फैक्ट पर बात करूंगा। पहले आपको ले चलता हूं बिहार। बिहार में जो महागठबंधन है उसकी सबसे कमजोर कड़ी नीतीश कुमार है। बिहार में जिस तरह से बीजेपी काम कर रही है उस हिसाब से बिहार में अगर वो 40 सीटें जीत जाए तो आपको चिंता नहीं होगी। आरजेडी के पास अपना एक वोट बैंक है जो लगभग 30% का वोट बैंक है, जिसमें यादव, कुछ शेड्यूल कास्ट, लालू यादव की एक अपनी छवि है तो उनके ओबीसी में यादव वोट उनके साथ है, मुस्लिम समाज के वोट उनको वोट करेंगे क्योंकि कांग्रेस गठबंधन में है। ये दोनों का आंकड़ा भी आप मिला दे तो 30% का आंकड़ा जाता है। नीतीश कुमार के पास अपना कोई वोट बैंक नहीं है। अगर उनकी जाति का ही वोट बैंक मान ले तो 3% के मामला बैठता है। पहले उनको कुर्मी कुशवाहा कॉम्बिनेशन माना जाता था तो वो आंकड़ा पहुंचता था 6 से 7%, लेकिन कुशवाहा को लेकर बीजेपी बहुत सतर्क है। कुर्मी हो सकता है कि बीजेपी को वोट ना दे, लेकिन कुशवाहा में उसने अपना जो बिहार का अध्यक्ष बनाया हुआ है वो है, अ, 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 शकुनी चौधरी के बेटे हैं सम्राट चौधरी, जो कुशवाहा समाज से आते हैं। उपेंद्र कुशवाहा उनके पाले में पहले से हैं, इसका मतलब कुशवाहा का वोट भी बीजेपी के साथ जाएगा।
अब बीजेपी ने सबसे बड़ा जो दाव खेला है, चिराग पासवान। चिराग पासवान पासवान कम्युनिटी सोशल जस्टिस के बाद के बाद भी करे तो अगर कुछ कम भी दे तो अभी पाँच से छः परसेंट वोट, सात परसेंट वोट जो है वो वोट जाएगा चिराग पासवान के साथ और वो फिलहाल एनडीए के साथ हैं। जीतन राम मांझी, जीतन राम मांझी का तीन से चार परसेंट वोटों का आंकड़ा है जाति जनगणना के हिसाब से, और वो भी वोट बीजेपी के साथ जाएगा क्योंकि जीतन राम मांझी अभी तक बीजेपी में है। अब आपको बता दें जो बड़े प्लेयर के रूप में छुपा रुस्तम है वो है, आपको बता दें कि मुकेश सहनी, जिनको सन ऑफ मल्लाह भी कहा जाता है। पिछली बार उनकी सीटें थी, बीजेपी ने उनको विधायकों को मिला लिया, बाद में नीतीश कुमार ने उनको घर भी दे रखा था। मुकेश सहनी चाहते हैं कि उनको सम्मानजनक सीटें मिले और वो एनडीए में जाना चाहते हैं, लेकिन घमंडिया गठबंधन को फुर्सत कहाँ है। तो मुकेश सहनी अगर बीजेपी गठबंधन में जाते हैं तो तीन परसेंट वोट और सवर्णों का वोट ऑलरेडी बीजेपी के साथ पहले से है, मतलब 40 परसेंट पर बैटिंग तो बीजेपी पहले से ही कर रही है, क्योंकि ओबीसी में बहुत सारी कम्युनिटी है जो धर्म के नाम पर, जिसमें सोशल जस्टिस को लेकर काम नहीं हुआ है, सोशल अवेयरनेस नहीं है, उसमें चाहे वो विश्वकर्मा समाज हो, चाहे आपको बता दें कि आ, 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 तमाम ऐसे ओबीसी ईबीसी की कम्युनिटी है जो धर्म के नाम पर बीजेपी के साथ है। मतलब 40 परसेंट का गणित उसके पास ऑलरेडी है, विपक्ष को उससे ज़्यादा वोट लाना था। और जैसे ही मुकेश सहनी, जैसे ही चिराग पासवान, जैसे ही जीतन राम मांझी इसमें जुड़ते हैं, वो ये वो वोटर हैं जो स्वीप वोटर हैं, जो फ्लेक्सिबल वोटर है। अगर चिराग पासवान कल तेजस्वी के साथ जाते तो ये वोट उनके साथ जाता, मांझी जी तेजस्वी के साथ रहते या नीतीश जी के साथ रहते तो ये वोट वहां जाता। मलाह समाज का वोट अगर मुकेश सहनी तेजस्वी के साथ या नीतीश कुमार के साथ रहते तो वो वोट वहां जाता। लेकिन नीतीश कुमार को चिंता नहीं है, लालू यादव पता नहीं इस हिसाब किताब को समझ रहे हैं कि नहीं। आप कल्पना कीजिए, नीतीश कुमार कह रहे हैं कि मैं सत्रह सीटों पर लड़ूंगा। पिछली बार उन्होंने सत्रह सीटों पर लड़ा था जब वो बीजेपी के साथ गठबंधन में थे, मतलब बीजेपी के पास चालीस परसेंट वोट है, नीतीश कुमार अपना ऐड कराना चाह रहे थे। कहा जा रहा था कि महिलाओं का वोट एक नीतीश कुमार को मिलता है, दारूबंदी हो या साइकिल, महिलाओं को लेकर उन्होंने काम किया है, नौकरी को लेकर भी उन्होंने काम किया है। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, बिहार में चुनाव इक्वेशन अलग होगा, बिहार में संख्या का मसला है, आपको छोटे-छोटे दलों को लेकर साथ चलना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप चुनाव हार जाएंगे, चाहे आप सोने का पुल बना लीजिए। चिराग पासवान, मुकेश सहनी, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी, ये तीन चारों मिलकर तीन तीन दो दो परसेंट के हिसाब से दस परसेंट वोटों को ट्रांसफर कराने की हैसियत रखते हैं। और ये फिलहाल ट्रांसफर बीजेपी के पाले में होता दिख रहा है, मतलब चालीस परसेंट और दस परसेंट, पचास परसेंट वोटों का ट्रांसफर पावर जो है वो इन नेताओं के पास है बीजेपी। और बीजेपी और ये चार नेता अगर मिल गए तो पचास परसेंट वोट बीजेपी के पाले में आ जाएगा। अब नीतीश कुमार सबसे कमजोर कड़ी क्यों है? उनको सीट चाहिए सत्रह, वोट उनके पास तीन परसेंट नहीं है।
चूंकि तेजस्वी यादव मजबूर हैं, आरजेडी मजबूर है, क्योंकि अभी सरकार उनकी चल रही, क्योंकि 40 से 42 विधा-, विधायक जो हैं वो नीतीश के पाले में हैं। सवाल है कि नीतीश कुमार सवर्णों को लोकसभा का टिकट देंगे, उनको वोट सवर्ण समाज देगा नहीं। कांग्रेस के पास कोई अपना वोट नहीं है, लेकिन कांग्रेस को वहां सीट चाहिए। तो कांग्रेस दूसरी सबसे बड़ी कमजोर कड़ी है। मुस्लिम समाज के लोग भी कांग्रेस के साथ नहीं जाएंगे बिहार में अगर कांग्रेस को तेजस्वी यादव दरकिनार कर देते हैं। और वो सीट मैं फिर कह रहा हूं, तेजस्वी यादव को अगर इस लोकसभा में सीटें जीतनी है तो नीतीश कुमार और, और कांग्रेस से ज्यादा तरजीह उनको अगर वो जीत, आज भी अगर आरजेडी, आज भी अगर आरजेडी नीतीश कुमार का पाला छोड़ दे और कांग्रेस का पाला छोड़ दे और वो जीतन राम मांझी, चिराग पासवान, मुकेश सहनी जो 17-20 सीटें हैं, जो इन लोगों से गठबंधन करे तो जाकर 50 पर, वो भी 10%, 30 से 40-45% का आंकड़ा आरजेडी पार कर सकती है और तब उसका ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस रहेगा। फिलहाल की स्थिति ये है कि अगर स-, जो, जो दोनों दल कह रहे हैं आरजेडी और जेडीयू कि हम 17-17% पर चुनाव लड़ेंगे, 17-17 सीटों पर, और हम 17-17 34 बच गए 6 सीटें। पिछली बार यही हुआ था, एलजेपी, जेडीयू और आरजेडी गठबंधन में था। तो सोचिए 3% नीतीश जी का वोट, मान लीजिए उस समय कुशवाहा भी धर्म के नाम पर वोट, तो 40% वोट बीजेपी के पास है, 5% 6% वोट एलजेपी लेकर आया था, चिराग पासवान लेकर आए थे 46%, 4% वोट नीतीश कुमार लाए थे, 52%, 50 से 52% वोट बीजेपी के पाले में था। इस बार भी बीजेपी के पास अपना 40% वोट है। मैं एग्जाम्पल दे सकता हूं, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को भी बीजेपी, भले बीजेपी अरविंद केजरीवाल से हार जाती है, लेकिन उसका 40% वोट है। यूपी में भी उसके पास 40% वोट है, सवर्ण वोट 15% और प्लस धर्म के नाम पर 25%, मतलब 40% वोट बीजेपी के पास इस देश में है। अब बिहार में मसला कहां फंस रहा है? बिहार में मसला यह फंस रहा है कि 30% वोट यादव और मुसलमान मिलाकर आरजेडी के पास है, लेकिन अगर वो 10% वोट चिराग पासवान हो या मुकेश सहनी हो, उपेंद्र कुशवाहा हो या जीतन राम मांझी हो, ये 10% वोट ट्रांसफर करा सकते हैं अगर ये गठबंधन में आते हैं आरजेडी के साथ। लेकिन नीतीश कुमार और कांग्रेस की हैसियत नहीं है कि वो 10% वोट ट्रांसफर करा सके। नीतीश कुमार मैक्सिमम 3 से 4% वोट ट्रांसफर करा सकते हैं। इसका मतलब है कि जो अभी गठबंधन का स्वरूप दिख रहा है, मैं फिर कह रहा हूं, जो अभी गठबंधन का स्वरूप दिख रहा है उसके हिसाब से बीजेपी लीड लेगी और घमंडी लोग, ये लोग इनके अंदर, ये लोग आरजेडी 17 सीट पर लड़ेगी, नीतीश कुमार 17 सीट पर लड़ेंगे। लेफ्ट को, लेफ्ट के पास कौन सा वोट है? वही दलित पिछड़े आदिवासियों का वोट है, कोई उसका अपना वोट बैंक नहीं है। तो सोचिए अगर अब भी लेफ्ट कुछ नहीं दिला पाएगा। मुकेश सहनी ने अपने आप को एस्टैब्लिश किया है, उपेंद्र कुशवाहा भी एस्टैब्लिश है, मांझी जी भी एस्टैब्लिश हैं और चिराग पासवान भी एस्टैब्लिश हैं। और मैं फिर कह रहा हूं, ये चारों बीजेपी के पाले में है और ये है बीजेपी की फ्लेक्सिबिलिटी। वो दो दो तीन तीन सीटें इन लोगों को देगी। 40 सीटें हैं, वो 20 सीट पर, 17 सीट पर पिछली बार बीजेपी लड़ी थी, इस बार वो 20 सीट पर चुनाव लड़ेगी और 20 सीटें वो एससी एसटी ओबीसी के दलों को, सवर्ण दलों से गठबंधन नहीं कर रही है बीजेपी, माफ कीजिएगा, वो दलित लीडरशिप वाली पार्टी चिराग पासवान से, शेड्यूल कास्ट लीडरशिप वाली पार्टी मांझी से, उसके बाद ओबीसी वाली लीडरशिप पार्टी कुशवाहा से, उपेंद्र कुशवाहा से गठबंधन कर रहे हैं और लास्ट में वो मुकेश सहनी को भी सम्मानजनक सीट देकर मतलब 10% वोट अपने हिस्से में करेंगे और वोटों का आंकड़ा हो जाएगा 50%। और बीजेपी 17 लड़ी थी, इस बार 20 लड़ेगी, 20 सीटें अपने गठबंधन को देगी और वो लगभग 30 से 35 सीटें जीतकर बिहार में आरजेडी और जेडीयू को धूल चटा देगा। और ये सब कुछ होगा घमंड की वजह से। दरअसल जो दलित पिछड़े आदिवासियों की जो फैमिली बैकग्राउंड वाली जो, जो एस्टैब्लिश लीडरशिप है, उनकी प्रॉब्लम यह है कि वो दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं, वो दूसरे को कुछ देना नहीं चाहते हैं और उनमें आपस में तालमेल नहीं है। मैं फिर कह रहा हूं, अभी भी मौका है, दस दस सीट पर 10 सीट आरजेडी, 10 सीट नीतीश कुमार चुनाव लड़े, 20 सीट और 20 सीट वो अपने गठबंधन को दे, नहीं तो ये 10-10 सीटें भी उनके हिस्से में नहीं आएगी, सब बीजेपी के पाले में चला जाएगा। तो बहुजन समाज को सोचना है कि आपके नेताओं का जो घमंड है और उनका जो स्वार्थ है वो इतना ज्यादा है कि उनके लिए उनका समाज सेकेंडरी है, पहले उनका दल, उनका परिवार। इनको नहीं पता है कि अगली बार न पार्टी बचेगी और न परिवार बचेगा। अब आपको ले चलते हैं यूपी। यूपी में ठीक यही माजरा है। आज बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने साफ कह दिया है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी, समाजवादी पार्टी उनको तेवर दिखा रहा है। अखिलेश यादव का बिल्कुल इस तरह के बर्ताव उन्होंने विधानसभा चुनाव के समय किया था। उन्होंने बहुत सारे लोगों को प्रॉमिसेस किए थे कि आपको एक सीट दो सीट देंगे, बहुत महान दल हो, आपको बता दे, उसके मार्गदर्शक थे और ऐसे इस तरह के तमाम दल थे, ऐसे कई दल बने थे। चंद्रशेखर आजाद, जयंत चौधरी, अखिलेश यादव लगातार सूत्र बता रहे हैं कि अखिलेश यादव चाहते हैं कि mayawati जी की तरह चंद्रशेखर को भी तरजीह न दे ताकि कोई और शेड्यूल कास्ट लीडरशिप वाली पार्टी न पैदा हो जाए। सवाल है कि सपा को वोट, वोट कौन देगा? मान लीजिए यादव एक मुश्त दे दे और मुस्लिम भी एक मुश्त दे दे, तो भी उनका वोट परसेंटेज खूब कोशिश कर लेंगे तो भी उनका वोट परसेंटेज पहुंचता है 30 से 35%। पल्लवी पटेल को भी जोड़ लें, जबकि पटेलों का वोट बटेगा। नीतीश कुमार के नाम पर भी 40% तक जाते जाते बीएसपी समाजवादी पार्टी हाफ जाएगी। इससे ज्यादा उसका अगर बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस भी मान ले तो पीडीए जो पीडीए पीडीए वो कर रहे हैं समाज, चूंकि दलित समाज वोट देना नहीं चाहता है बीजेपी को, तो 40 तक जाते जाते समाजवादी पार्टी हाफ जाएगी। अब सोचिए, मैं बीजेपी का आंकड़ा बता रहा हूं, 15% सवर्णों का वोट है, उसके बाद हिंदू के नाम पर 20 परसेंट वोट, 25 परसेंट वोट और बीजेपी के पास है, मतलब आंकड़ा कितना है, 40 परसेंट वोट उसके पास ऑलरेडी है। उसके बाद निषाद समाज की पार्टी, आपको बता दें निषाद समाज है, अनुप्रिया पटेल है, ओपी राजभर, ये सब मिला के 4 से 5 परसेंट वोट बीजेपी के पास स्वीप कराएंगे और खेल फंस जाएगा। 45 परसेंट वोट लाकर मार्जिनल एरर से बीजेपी यूपी में 70 से 75 सीटें जीतेंगी। mayawati जी भी, मैं फिर कह रहा हूं, अकेले चुनाव लड़कर वो 10 से 12 परसेंट वोटों पर अटक जाएंगी, सीट में वो कन्वर्ट नहीं होगा, ये फैक्ट है। लेकिन सीट में कन्वर्ट समाजवादी पार्टी का भी नहीं होगा और 4-5 सीटों का इधर उधर कहीं कोई कैंडिडेट बढ़िया निकल जाए जो अपने बलबूते पर कुछ चुनाव कुछ खेल कर जाए तो सब, जैसे कई ऐसे सीट होंगे जहां मैक्सिमम यादव हैं, 2-3 ऐसे सीट मैक्सिमम मुस्लिम है या मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट है, वहां कुछ सीटें इन लोगों के पास आ सकती है और 65 से 70 सीटें जो हैं वो बीजेपी निकाल के ले जाएगी, क्योंकि वो गठबंधन फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल है। अगर यही मैं कह रहा हूं, अगर सपा और बसपा 40 परसेंट वोट है सपा के पास, अगर 10 से 12 परसेंट बीएसपी का जुड़ता तो 50 परसेंट का आंकड़ा जाता, चंद्रशेखर को कुछ सम्मान दिया जाता, आरएलडी को कुछ, कांग्रेस वहां भी कुछ नहीं दिला पाएगी। कांग्रेस के नाम पर मुस्लिम एकजुटता बन सकती थी, 1-2 परसेंट वोट का डैमेज कर सकता। सोचिए, अखिलेश यादव जिस पार्टी के पास कुछ नहीं है, चूंकि उनको अपना दिख रहा है, मैं फिर कह रहा हूं, सपा बसपा के एरोगेंस और दोनों को साथ ना आने की सजा इस समाज को भुगतना पड़ेगा। आप मुझसे खुश हो सकते हैं या हमसे नाराज हो सकते हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि अब जो तस्वीर बन रही है यूपी और बिहार में, बीजेपी घमंड की वजह से, जो घमंडिया गठबंधन जिसको कहा जा रहा है, क्योंकि ममता बनर्जी का घमंड अलग है। सोचिए, उससे बेहतर काम तो कांग्रेस और अरविंद केजरीवाल कर रहे हैं। दोनों सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां आपस में बैठ रही है, तीन तीन चार चार बार बातचीत कर रही है और अरविंद केजरीवाल दिल्ली, पंजाब, गोवा, गुजरात और हरियाणा, इन सब जगहों पर बार्गेन कर रहे हैं और चुनाव लड़ रहे हैं। तो मैं फिर कह रहा हूं, दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं का घमंड समाज का बेड़ा गर्क कर देगा। और मैं फिर कह रहा हूं, अब लगभग साफ हो गया कि यूपी बिहार में बीजेपी बड़े मार्जिन से चुनाव जीतने जा रही है। गांठ बांध लीजिए, अभी भी मौका है, मुझे नहीं पता कल क्या होगा। जब तक समाजवादी पार्टी और बीएसपी यूपी में चुनाव एक साथ नहीं लड़ती है, बीजेपी को हराना मुमकिन ही नहीं है। और बिहार में जीतन राम मांझी अभी के गठबंधन के हिसाब से भी अगर जीतन राम मांझी चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा और मुकेश सहनी बीजेपी के पाले में अभी दिख रहे हैं। अगर मुकेश सहनी भी बीजेपी के पाले में चले गए तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव 17-17 सीट पर लड़ जाएं, सीटें उनको आने एक भी नहीं आएंगी। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।